Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो आज की अगर हम बात करें तो आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं ऑर्डर एंड रैंकिंग का पार्ट टू, जो कि आपको स्क्रीन पे लिखा हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। यानी कि आज हम लोग यहाँ पे बात करेंगे ऑर्डर एंड रैंकिंग का पार्ट टू। क्लियर? इससे पहले की अगर हम बात करें तो इससे पहले हम लोगों ने ऑर्डर एंड रैंकिंग का पार्ट वन डिस्कस किया। हिंदी की अगर हम बात करें तो हिंदी में हम इसे क्रम व्यवस्था के नाम से जानते हैं। क्लियर? अगर हम बात करें पार्ट वन की तो पार्ट वन में हम लोगों ने टाइप थ्री या फिर आप बोल सकते हैं तीन कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस किया। कॉन्सेप्ट वन की अगर हम बात करें तो कॉन्सेप्ट वन को पढ़ने से पहले सबसे पहले हम लोगों ने जाना कि आपके ऑर्डर एंड रैंकिंग में क्या होते हैं, टू एंड्स होते हैं, यानी कि लेफ्ट एंड और राइट एंड, यानी कि दायां छोर और बायां छोर। हमने दो एंड्स की बात करी, दो छोर की बात करी। ये भी बताया कि कई बार आपको क्वेश्चन टॉप टू बॉटम भी देखने को मिलता है, लेकिन हमें क्या करना है, हमें लेफ्ट टू राइट का ही अप्रोच को फॉलो करना है। और अगर मैंने कहा फिर भी आपको तसल्ली ना मिले, फिर भी आपको संतुष्टि ना मिले, तो आप क्या कर सकते हैं, अपने बनाए हुए सॉल्यूशन को रोटेट करके टॉप टू बॉटम में भी देख सकते हैं, आपका आंसर सेम आएगा। इसके बाद हमने बात करी थी लेफ्ट टू लेफ्ट में क्या होता है, वैल्यू माइनस होती है और आंसर हमें लेफ्ट हैंड से मिलता है। राइट टू राइट में वैल्यू माइनस होती है, आंसर हमें राइट हैंड से मिलता है। फिर हमने बात करी थी जब हम लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो आंसर क्या मिलेगा, हमें ऐड होके मिलेगा, वो भी लेफ्ट हैंड से। और जब हम क्या करेंगे, राइट टू लेफ्ट जाएंगे तो आंसर हमें ऐड होके मिलेगा किस एंड से, राइट हैंड से। इसके बाद हम लोगों ने चर्चा करी थी कॉन्सेप्ट वन की, जब हमने कहा कि किसी पंक्ति में एक ही व्यक्ति की पोजीशन दो अलग अलग छोर से दी जाएगी, तो यहाँ पे आपको तीन प्रकार से प्रश्न देखने को मिलेंगे। या तो आपसे टोटल पूछ लिया जाएगा, या तो व्यक्ति की पोजीशन राइट हैंड से पूछ ली जाएगी, या फिर लेफ्ट हैंड से पूछ ली जाएगी। इसके ऊपर हमने कुछ बेसिक फॉर्मूले फॉर्मूले की भी बात करी, लेकिन आपको फॉर्मूले को फॉलो नहीं करना है, यानी कि आपको स्ट्रक्चर पे ही फोकस करना है। फिर हमने बात करी थी कॉन्सेप्ट टू की, जब आपको टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स दिया गया होगा और दो व्यक्तियों के बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या आपको बतानी होगी। यहाँ पे दो केसेस बन रहे थे, एक ओवरलैपिंग का केस बन रहा था और एक नॉन ओवरलैपिंग का केस बन रहा था। ओवरलैपिंग की अगर हम बात करें तो जब कुल व्यक्तियों की संख्या क्या हो जाती है, ए प्लस बी के योग से कम हो जाती है, तो वहां पे ओवरलैपिंग का केस बनेगा। और जब कुल व्यक्तियों की संख्या क्या हो जाएगी, ए प्लस बी के योग से अधिक हो जाएगी, तो वहां पे नॉन ओवरलैपिंग का केस बनेगा। इसके बाद हम लोगों ने बात करी थी कॉन्सेप्ट थ्री की, जहां पे आपको टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स बताने होंगे, यानी कि ए दे दिया जाएगा, बी की पोजीशन दे दी जाएगी, बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या दे दी जाएगी और आपको यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स बताने होंगे।
और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका कॉन्सेप्ट था वो कॉन्सेप्ट थ्री था, जहां पे मैंने आपको बताया कि ओवरलैपिंग के केस में, यानी कि जब आपको मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन्स निकालने होंगे तो पहली कंडीशन क्या है कि छोटी वाली वैल्यू से एटलीस्ट दो बंदे क्या होने चाहिए, कम होने चाहिए ओवरलैप का केस आपको बनाने के लिए। और अगर आप मैक्स टू मैक्स कितने बंदे बैठा सकते हैं तो छोटी वाली वैल्यू से दो कम बैठा सकते हैं। ऐसा करने पर आपका जो बड़ी वाली वैल्यू हो जाएगी वही क्या हो जाएगा, आपका टोटल नंबर ऑफ पर्सन हो जाएगा। इसी पर बेस्ड यहाँ पे हम लोग कॉन्सेप्ट फोर को भी डिस्कस करेंगे, जहाँ पे लैंग्वेज का थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है, यानी कि आपका जो क्वेश्चन की लैंग्वेज है वो कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है इस क्वेश्चन को बनाने के लिए। तो अगर आपने प्रीवियस सेशन को नहीं देखा है तो पहले आप प्रीवियस सेशन को वॉच करें, तो आपको कहीं ना कहीं ये सेशन समझने में आसानी होगी और आप इसको बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। क्लियर? चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का सेशन। और आज के सेशन का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। अगर हम बात करें क्वेश्चन की तो बोला जा रहा है in a row of persons position of A is nineteenth from the left hand, यानी कि व्यक्तियों की एक पंक्ति में एक का स्थान बाएं छोर से कितना है, उन्नीसवां है। यहाँ पे जनरली आप क्या क्या मिस्टेक्स करते हैं इसके बारे में भी मैं चर्चा करूंगा कि नॉर्मली एक बच्चा क्या मिस्टेक करता है इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, ठीक है। और आप लोगों को बताना है कमेंट करके कि किन लोगों ने ऐसे ही आंसर निकाले हैं जो कि गलतियां आप इन जनरल करते हैं, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे ए की पोजीशन कितनी दिया है, नाइनटीन्थ दिया है लेफ्ट हैंड से, और बी की पोजीशन की बात करें तो फिफ्टींथ दिया है किधर से, राइट हैंड से। और बोल रहा है if C sits exactly between A and B then find what could be the minimum number of person sitting in the row. यदि ए का स्थान बाएं छोर से कितना है, उन्नीसवां है, और बी का स्थान दाएं छोर से कितना है, पंद्रहवां है, तो आपको और बोला है कि सी क्या बैठता है, दोनों के बिल्कुल बीच में बैठता है, तो आपको बताना है पंक्ति में बैठे न्यूनतम व्यक्तियों की संख्या कितनी हो सकती है, ये आपको यहाँ पे निकालना है, फाइंड करना है, ठीक है। तो बताते हैं यहाँ पे आप क्या क्या गलतियां करते हैं, सबसे पहले उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो कुछ बच्चों का आंसर क्या आएगा, ये हो गया आपका ए, ए की पोजीशन हो गई नाइनटीन्थ, ये बैठा दिया आपने सी को, ये हो गया आपका बी, और बी की पोजीशन हो गई कितनी, फिफ्टींथ। तो कुछ लोगों का आंसर क्या आ जाएगा, उन्नीस व्यक्ति यहां तक हो गए, एक हो गया सी बीस और पंद्रह और जोड़ दिए तो हो गया पैंतीस, यानी कि कुछ लोगों का आंसर आ जाएगा यहाँ पे कितना, थर्टी फाइव। देखो ये ऑप्शन तो आपका वैसे भी होना नहीं है, क्यों नहीं होना, क्योंकि यहाँ पे आपको मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन्स बोला, यानी कि एक ही वैल्यू की बात की जा रही है, ठीक है। कुछ बच्चों ने इसको किस तरीके से बनाया होगा, ये बना लेंगे ए, ओवरलैप करा दिए, ये बना दिया सी को, और ये हो गया आपका बी, बी की पोजीशन कितनी हो गई, फिफ्टींथ।
तो दोनों के बीच में हम बैठा सकते थे कितने व्यक्ति? दोनों के बीच में हम बैठा सकते थे तेरह व्यक्ति। उस केस में टोटल मिल जाता हमें क्या उन्नीस मिल जाता, लेकिन यहाँ पे बैठाया हमने केवल एक व्यक्ति को, यानी कि बारह व्यक्तियों को हमने बाहर भेज दिया। तो उन्नीस प्लस बारह करोगे तो इकतीस कुछ लोगों का आंसर कितना आया होगा? Thirty one. क्लियर? प्रीवियस अगर आपने सेशन देखा है तो आपको ये बातें समझ में आ रही होंगी कि मैक्सिमम कितने बंदे बैठा सकते हैं, ठीक है। तो आंसर कुछ लोगों का आया होगा थर्टी वन। आपको कमेंट करके बताना है कि किन लोगों का आंसर थर्टी फाइव या फिर थर्टी वन आया, और दोनों ही आंसर यहाँ पे क्या है, गलत है। सही आंसर क्या होगा इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, और क्या यहाँ पे हम मैक्सिमम नंबर ऑफ पर्सन्स निकाल सकते हैं इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो चलिए देखते हैं, इसको रिमूव करते हैं। इसका जो सही सॉल्यूशन बनेगा वो किस प्रकार से बनेगा, तो सबसे पहले जो हमने हम लोगों ने लास्ट सेशन में डिस्कस किया था थोड़ा सा उसको एक बार फिर से डिस्कस कर लेते हैं। जैसे हमने कहा, अभी क्वेश्चन को भूल जाइए, जैसे हमने कहा मान लेते हैं ए की पोजीशन कितनी है, tenth from the left hand. हमने कहा ए की पोजीशन कितनी है, दसवीं है, कहाँ से, बाएं छोर से। और हमने कहा बी की पोजीशन कितनी है, पांचवी है दाहिने छोर से। तो हम मैक्स टू मैक्स क्या कर सकते हैं, हम इसी को मान सकते हैं एक्सट्रीम एंड, इसी को हम क्या मान सकते हैं, अंतिम छोर मान सकते हैं। और इसको अगर हमने अंतिम छोर मान लिया तो बताओ ए की पोजीशन राइट हैंड से कितनी हो जाएगी, ए की पोजीशन राइट हैंड से हो जाएगी पहली, फिर ये हो जाएगा दूसरा बंदा, ये हो जाएगा तीसरा बंदा, ये हो जाएगा चौथा बंदा और ये हो जाएगा पांचवा बंदा, यानी कि बी। बी की पोजीशन कितनी थी, फिफ्थ। अब अगर हम आपसे कहें पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं तो आप देख पाएंगे पंक्ति में व्यक्तियों की संख्या कितनी है, दस। और ए और बी के बीच हम मैक्सिमम कितने व्यक्ति बैठा पा रहे हैं, तो बैठा पा रहे हैं तीन, यानी कि छोटी वाली वैल्यू से दो कम, ठीक है। अब किसी ने कहा कि सर आप इसको कहाँ से स्टार्ट कर सकते थे, ए के बाद से स्टार्ट कर सकते थे, यानी कि ए की पोजीशन अगर हमने कहा दसवीं है तो आपने कहा यहाँ से स्टार्ट कर सकते थे, यानी कि ये हो जाएगा राइट हैंड से पहला व्यक्ति, ये हो जाएगा दूसरा व्यक्ति, ये हो जाएगा तीसरा व्यक्ति, ये हो जाएगा चौथा व्यक्ति और ये हो जाएगा पांचवा व्यक्ति, यानी कि बी। और बी की पोजीशन कितनी, fifth from the right end. अभी अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आप पाएंगे ए और बी के बीच हमने कितने व्यक्ति बैठाए, दो व्यक्ति बैठाए। बैठा कितने सकते थे मैक्सिमम, तीन बैठा सकते थे, और अभी हमने दो व्यक्तियों को बैठाया। जब मैक्सिमम हम पर्सन्स को बैठा लिए थे तो हमारा जो बड़ी वाली वैल्यू थी वही क्या आ गया था, टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स आ गया था। लेकिन इस बार हमने क्या किया, व्यक्तियों की संख्या कम कर दी, तो टोटल में जितने हमने व्यक्तियों की संख्या कम करी उतना ही क्या कर हो जा रहा है, यहाँ पे जुड़ जा रहा है, यानी कि एक व्यक्ति को हमने कम किया तो एक व्यक्ति टोटल में जुड़ गया, यानी कि टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स की बात करें तो कितना आ गया, इलेवन आ गया। इसी प्रकार किसी ने कहा कि इसको आप यहां से स्टार्ट करते यानी कि ए के बाद दो व्यक्ति ले लेते तो ये पहला व्यक्ति, ये दूसरा व्यक्ति, ये तीसरा व्यक्ति, ये चौथा व्यक्ति और ये कौन हो जाता, पांचवा व्यक्ति हो जाता। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ए की पोजीशन थी दस और दस के बाद कितने व्यक्ति मिल रहे हैं, दो व्यक्ति मिल रहे हैं। यानी कि हम बैठा सकते थे तीन व्यक्ति, अगर तीनों को हम बीच में बैठा देते तो हमें आंसर मिल जाता दस, लेकिन हमने बैठाया केवल एक तो आंसर कितना मिल गया, बारह। तो ओवरलैपिंग के केस में मैंने आपको ये बातें बताई हैं प्रीवियस सेशन में कि आप कैसे ओरली क्वेश्चंस को बना सकते हैं without using copy and pen. ठीक है, चलिए अब हम बात कर लेते हैं पूछे गए प्रश्न में हमें क्या करना था। तो पूछे गए प्रश्न में भी हमें यही कॉन्सेप्ट फॉलो करना था, यानी कि अगर हमने कहा C sits exactly between A and B, तो ए की पोजीशन कितनी दिया गया, ए की पोजीशन दिया गया है nineteenth from the left end. इसी को हम क्या मान लेंगे, इसी को हम मान लेंगे एक्सट्रीम एंड, यानी कि अंतिम छोर। और जब ये अंतिम छोर हो जाएगा तो इसकी पोजीशन, बी की पोजीशन दिया गया कितना, फिफ्टींथ, तो पहला व्यक्ति ये हो जाएगा। इसके बाद बीच में बैठेंगे कितने व्यक्ति, तेरह व्यक्ति, फिर आ जाएगा नंबर किसका, बी का, यानी कि एक और तेरह मिलाए तो कितना हो गया, चौदह हो गया, और फिर एक जोड़े तो कितना हो गया, पंद्रह हो गया, यानी कि बी की पोजीशन कितनी होगी, fifteen from the right end. कुल व्यक्तियों की संख्या की हम बात करें तो कितना मिल रहा है हमें, नाइनटीन मिल रहा है। अब बीच में बैठे हैं तेरह व्यक्ति, तो क्या हम सी को एग्जैक्टली बीच में नहीं बैठा सकते? तो बिल्कुल बैठा सकते हैं। छह व्यक्ति इधर हो जाएंगे, छह व्यक्ति इधर हो जाएंगे और बीच में आपका बैठेगा कौन, सी। यानी कि सी कहाँ दिखाई दे रहा है आपको, ए और बी के एग्जैक्टली बीच में दिखाई दे रहा है। सी और बी के बीच में भी छह व्यक्ति, सी और ए के बीच में भी छह व्यक्ति। कुल व्यक्तियों की संख्या की बात करें तो कितना आ जा रहा है, उन्नीस आ जा रहा है। यानी कि अगर हम बात करें what could be the minimum number of person sitting in the row, तो आंसर क्या आ जाएगा, उन्नीस। कब? जब सी कहाँ बैठा है, ए और बी के एग्जैक्टली बीच में बैठा है, और कुल व्यक्तियों की संख्या वही हो जाएगी जो कि ए की आपकी पोजीशन है, यानी कि जो बड़ी वाली वैल्यू वही क्या हो जाएगा आपका टोटल नंबर ऑफ पर्सन हो जाएगा। क्लियर? इसी पर बेस्ड हम लोग एक और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट और क्लियर होने वाला है। और सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे कि क्या हम मैक्सिमम नंबर ऑफ पर्सन यहाँ पे बना सकते हैं या फिर नहीं बना सकते। तो ध्यान दीजिए, हमने कहा ये मान लेते हैं ए, ए की पोजीशन हो गई कितनी, उन्नीस। हमने कहा ये हो गया बी, बी की पोजीशन कितनी हो गई, पंद्रह। हमने कहा ये हो गया सी। तो कुछ लोग कहेंगे कि मैक्सिमम यहाँ पे कितना आ जाएगा, थर्टी फाइव आ जाएगा, यानी कि उन्नीस और एक बीस और पंद्रह पैंतीस। लेकिन अगर हमने कहा यहाँ पे हम ले लेते हैं एक व्यक्ति, यहाँ पे हम ले लेते हैं एक व्यक्ति, तो बताओ क्या सी एग्जैक्टली बीच में नहीं बैठा है? तो सी अभी भी आपका ए और बी के एग्जैक्टली बीच में बैठा है, यानी कि यहाँ पे इस बार आंसर आपका आ जा रहा है कितना, थर्टी सेवन। फिर हमने कहा यहाँ पे अगर हम दस व्यक्ति ले लेते हैं, यहाँ पे हम दस व्यक्ति ले लेते हैं, तो भी आपका सी कहाँ बैठा है, एग्जैक्टली बीच में बैठा है। जबकि हम आंसर की बात करें तो आंसर आ जाएगा आपका कितना, थर्टी सेवन प्लस एट करोगे तो हो जाएगा आपका 45 प्लस 10 यानी कि 55 आपका आ जाएगा आंसर। इसी प्रकार अगर हम यहाँ पे 100 व्यक्ति ले लेते हैं, यहाँ पे 100 व्यक्ति ले लेते हैं, तो भी सी आपका एग्जैक्टली बीच में ही बैठा है। यानी कि इस प्रश्न के लिए आप मैक्सिमम नंबर ऑफ पर्सन्स की वैल्यू नहीं निकाल सकते कि मैक्सिमम कितने व्यक्ति बैठे हैं आपका पंक्ति में या फिर रो में, ठीक है। तो यहाँ पे आप मैक्सिमम नंबर ऑफ पर्सन्स नहीं बता सकते। बात कर लेते हैं इसी पर बेस्ड अगले क्वेश्चन की, और मैंने कहा लैंग्वेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है। तो बोला जा रहा है in a row of persons position of A is twentieth from the left end. A की पोजीशन हमने ले ली कितनी, 20 ले ली, और आपसे बोला जा रहा है B is twelfth from the right end, if C sits exactly between A and B then find what could be the minimum number of person sitting in the row. यानी कि क्वेश्चन बिल्कुल आपका सेम है। बात करें अगर एक ही पोजीशन आप 19 भी ले लोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फर्क कहाँ पड़ेगा, क्यों पड़ेगा, इसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। तो आपने क्या कहा, इसी को हमने मान लिया एक्सट्रीम एंड, और ए और बी के बीच में हम मैक्सिमम कितने बंदे बैठा सकते हैं, तो आपने कहा कि हम मैक्सिमम दो बंदे, दो बंदे कम करके बैठा सकते हैं ओवरलैप के केस में। बंदे हैं 12, यानी कि दो कम करोगे तो 10। पहला व्यक्ति हो जाएगा ए, बीच में आ गए 10, फिर आ गया कौन आपका बी, और बी की पोजीशन कितनी, 12वीं, ट्वेल्थ। अब बताओ इन दोनों के बीच में अगर 10 व्यक्ति हैं तो क्या आप ए और बी के एग्जैक्टली बीच में सी को बैठा पाएंगे? तो ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। यानी कि आपको क्या करना पड़ेगा, एटलीस्ट एक बंदे को यहां से उठा के बाहर भेजना पड़ेगा। एटलीस्ट एक पर्सन को आपको उठा के यहाँ से बाहर भेजना पड़ेगा। और जैसे ही आप एक पर्सन को बाहर भेजोगे तो टोटल कितना हो जाएगा इस बार, टोटल हो जाएगा 21। बीच में बचेंगे आपके कितने बंदे, 9 बंदे, यानी कि 4 इधर होंगे, 4 इधर होंगे और एक हो जाएगा आपका सी। तो यहाँ पे समझने वाली बात क्या थी कि जब कभी भी आपका ए इस प्रकार के क्वेश्चन में जो मिड वैल्यू आएगी वो एक इवन नंबर आएगी, तो आपको क्या कर देना है, बड़ी वाली वैल्यू में एक जोड़ देना है। यानी कि टोटल में, टोटल जो हो जाएगा वो बड़ी वाली वैल्यू से क्या हो जाएगा, एक ज्यादा हो जाएगा। जबकि अगर बीच में आपका एक ऑड नंबर आ रहा है तो टोटल आपका वही वैल्यू हो जाएगी जो कि क्या है, बड़ी है, ठीक है ना। तब आपका जो बड़ी वाली वैल्यू है वही क्या हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ पर्सन हो जाएगा इस प्रकार के क्वेश्चन में, जो कि आपको बना लेना है अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है तो, ठीक है ना। चलिए अब हम बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो अब हम बात करेंगे इसी पर बेस्ड एक और क्वेश्चन की। मैंने कहा लैंग्वेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। यहाँ पे अगर हम बात करें in a row of persons position of X is twenty second from the left end and position of Y is sixteen from the right end. If only Z sits, uh, sits exactly between X and Y then find what could be the minimum number of persons.
मैंने कहा लैंग्वेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। एक पंक्ति में एक्स की स्थिति बाएं छोर से 22वीं है और वाई की स्थिति दाएं छोर से 16वीं है। यदि केवल Z, X और Y के बीच में बैठता है तो बताएं कि पंक्ति में बैठे व्यक्तियों की न्यूनतम संख्या कितनी है। यानी कि अगर हम बात करें प्रीवियस क्वेश्चन की तो प्रीवियस क्वेश्चन में केवल और केवल एक वर्ड मिसिंग था, बाकी आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन एज इट इज आपको देखने को मिल रहा है। और वो वर्ड कौन सा है, तो वो वर्ड है आपका ओनली। यानी कि अगर हम हिंदी की बात करें तो आपको देखने को मिलेगा केवल। ठीक है, आप इसको देख भी सकते हैं। यहाँ पे आपको if C sits exactly between A and B दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पे if only Z sits, if only Z sits exactly between X and Y, यानी कि ये केवल ओनली वर्ड आ जाने से आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। यानी कि इस बार हम बात करेंगे किसकी, एक्स की पोजीशन की। तो एक्स की पोजीशन कितनी दिया है, 22, और वाई की पोजीशन कितनी दिया है, 16 दिया है। लेकिन इस बार एक्स और वाई के बीच में केवल और केवल एक ही व्यक्ति बैठेगा और वो व्यक्ति कौन है, वो व्यक्ति है आपका जेड। और y की पोजीशन की बात करें तो 16। तो बताओ हम x और y के बीच में मैक्सिमम कितने बंदे बैठा सकते थे, तो छोटी वाली वैल्यू से दो कम, यानी कि हम 14 पर्सन्स को बैठा सकते थे, लेकिन बैठा कितने को रहे, केवल एक, यानी 13 पर्सन्स कहाँ जाएंगे, इसके बाद आ जाएंगे। तो 22 के बाद 13 और व्यक्ति आ गए, तो 22 और 13 कितना हो जाएगा, 35 हो जाएगा। यानी कि इस बार मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन जो हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे, 35, जो कि आपको प्रीवियस क्वेश्चन के पहले सॉल्यूशन में मैंने आपको बताया था कि आप ये मिस्टेक करते हैं। तो कौन से क्वेश्चन में कौन सा अप्रोच, कौन सा कॉन्सेप्ट या कौन सा आपका स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है, ये आपने यहाँ पे क्लियरली देख लिया। ठीक है, अब हम बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, जिसको लेकर के आपके मन में कहीं ना कहीं एक फोबिया होता है, और वो क्वेश्चन है आपका पोजीशन इंटरचेंज से रिलेटेड। और पोजीशन इंटरचेंज की अगर हम बात करें तो प्रीवियस सेशन आपने देखा है, तो यहाँ पे हम प्रीवियस सेशन के ही कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे और पूछे जाने वाले प्रश्नों को हम ओरली कैसे बनाएंगे इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो ये थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था जिसमें आपको क्या करना है, मैंने बताया कि जो बड़ी वाली वैल्यू उसी को एक्सट्रीम एंड मान लेना है जब यहाँ पे ओनली वर्ड नहीं दिया होगा। बीच में अगर आपका क्या आ रहा है, एक इवन नंबर आ रहा है तो प्लस वन, अदरवाइज जो ऑड नंबर आ रहा है तो जो बड़ी वाली वैल्यू वही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हैं, पहले इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, फिर हम लोग आएंगे पोजीशन इंटरचेंज पर बेस्ड क्वेश्चंस पे। ठीक है, तो अगर हम बात करें, बोला है in a row of 35 members Amit is seventh from the left end and Guru is 11th from the right end. Sumit sits exactly mid of Amit and Guru, what is the rank of Sumit from the right end. यानी कि इस प्रश्न की अगर हम बात करें तो इस प्रश्न को आप ओरली हल कर सकते हैं, ओरली बना सकते हैं। कैसे बनाना है तो समझिए। टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं, 35।
हम्म टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं? 35। तो जब हमने कहा अमित की rank seventh from the left hand है तो तेईस, अ, पैंतीस में से हमने क्या किया, 7 निकाल लिए। 35 में से हमने 7 निकाल लिए तो बच गए कितने, 28। और 28 में से हमने 11 निकाल लिए तो बच गए कितने, 19, सॉरी 17। 28 में से हमने 11 निकाल लिए तो बच गए कितने, 17। अब 17 व्यक्तियों में अगर हमने कहा सुमित एग्जैक्टली बीच में है तो सुमित की पोजीशन अमित से अगर हम बात करेंगे तो अमित के रेस्पेक्ट में भी 9th होगी, और हम बात करेंगे गुरु के रेस्पेक्ट में तो गुरु के रेस्पेक्ट में भी कितनी हो जाएगी, 9th हो जाएगी। यानी कि 8 व्यक्ति अमित और सुमित के बीच बैठेंगे और 8 व्यक्ति गुरु और सुमित के बीच बैठेंगे। अब पूछा जा रहा है what is the rank of Sumit from the right end. जब राइट की बात करी जा रही है तो हम कौन से वाले पर्सन को चूज करेंगे, हम राइट वाले पर्सन को चूज करेंगे। और राइट वाले के ये कहाँ बैठा होगा, तो राइट वाले के ये लेफ्ट में बैठा होगा। राइट वाले की पोजीशन है 11 और ये बैठा होगा 9वीं पोजीशन लेफ्ट में, तो 11 9 कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। अब कुछ लोगों को नहीं समझ में आया होगा तो उसके लिए हम लोग, हम लोग यहाँ पे स्ट्रक्चर भी ड्रॉ करके देखेंगे। स्ट्रक्चर पे भी मैं वही बात करूंगा जो अभी मैंने आपको बिना स्ट्रक्चर के बताई। कुल व्यक्ति कितने थे, देखो 35 थे। हमने कहा अमित की पोजीशन कितनी, 7। तो अमित के बाद कितने व्यक्ति बच गए, तो अमित के बाद बच गए 28 व्यक्ति। 28 में से हम इधर से गिनते हुए आ रहे हैं सुम-, अ, गुरु की पोजीशन, तो गुरु की पोजीशन कितनी हो गई, 11। तो 28 में से हमने 11 और ले लिए तो बीच में कितने बच गए बताओ, बीच में बच गए 17 व्यक्ति। और बोला जा रहा है सुमित अमित और गुरु के एग्जैक्टली बीच में है, यानी कि हमने कहा अमित और सुमित के बीच में 8 व्यक्ति होंगे और सुमित और गुरु के बीच में भी कितने व्यक्ति होंगे, 8 व्यक्ति होंगे। यानी कि सुमित की पोजीशन 9वीं हो जाएगी अमित के रेस्पेक्ट में भी और गुरु के रेस्पेक्ट में भी। अमित के रेस्पेक्ट में बात करेंगे तो अमित से राइट होगा और गुरु से लेफ्ट होगा। पोजीशन हमें किधर से जाननी है, पोजीशन हमें जाननी है राइट से, तो हम राइट वाले पर्सन को पिक करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें पता है राइट टू लेफ्ट जाएंगे तो वैल्यू ऐड होके मिलेगी और राइट एंड से मिलेगी। और अगर हमें वैल्यू लेफ्ट से निकालनी होती तो हम वैल्यू लेफ्ट वाले के टर्म में जाते, लेफ्ट से राइट जाते तो वैल्यू ऐड होके मिलती और वैल्यू किधर से मिलती, लेफ्ट हैंड से मिलती। तो इसकी पोजीशन राइट हैंड से 11वीं है, 11 के बाद 8 व्यक्ति और मिल गए तो कितने हो गए 19, और फिर पोजीशन आ गई किसकी, सुमित की, तो हो गए कितने 20। तो इनिशियली आपको थोड़ा सा कठिनाई हो सकती है क्वेश्चन को ओरली हल करने में, यानी कि आप क्या करेंगे, कुछ नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। और सबसे पहले तो जो आपको सेशन में क्वेश्चंस प्रोवाइड कराए गए हैं उन्हीं क्वेश्चंस को आपको एक बार क्या कर लेना है, खुद से सॉल्व कर लेना है सेशन ओवर होने के बाद, ठीक है। तो होगा क्या कि कहीं ना कहीं जो एक स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ करना है उस पर आपका जो कमांड है वो बेहतर हो जाएगा और आप क्वेश्चंस को आसानी से बना पाएंगे, ठीक है। चलिए इसी पर बेस्ड एक और क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं।
इस बार भी आपके नंबर ऑफ पर्सन्स कितने हैं, 35 हैं। अनामिका की पोजीशन कितनी है, 25 फ्रॉम द राइट है, और भावना की पोजीशन कितनी है, 29 फ्रॉम द लेफ्ट, यानी कि 29 फ्रॉम द लेफ्ट। ठीक है, अब हमें पता है ये केस बनेगा ओवरलैपिंग का। ओवरलैपिंग की अगर हम बात करें तो मैक्सिमम इसको भूल जाइए अभी, मैक्सिमम कितने बंदे बैठा सकते थे दोनों के बीच में, तो छोटी वाली वैल्यू से 2 कम यानी कि 23। उस केस में हमें आंसर कितना मिलता, 29 मिलता, लेकिन आंसर मिल रहा हमें कितना, 35, यानी कि 35। और आंसर हमें अगर मिल रहा है क्या, 35, चलिए आंसर मिल रहा है हमें अगर 35, तो यानी कि हमने क्या किया है, बैठा सकते थे 23 तो आंसर मिलता 29, लेकिन मिल रहा है हमें 35, यानी कि 6 व्यक्तियों को हमने बाहर किया, तो बीच में बच गए कितने व्यक्ति, 17 व्यक्ति। बीच में बच गए हमारे पास 17 व्यक्ति, और 17 व्यक्ति में बोला जा रहा है यहाँ पे कि चिंकी की पोजीशन जो क्या है, अनामिका और भावना के बिल्कुल बीच में है, यानी कि इस बार चिंकी की पोजीशन की बात करें तो वो 9वीं हो जाएगी भावना के रेस्पेक्ट में भी और अनामिका के रेस्पेक्ट में भी। चिंकी की पोजीशन हमें ज्ञात करनी है किधर से, राइट से, तो हम राइट वाले को पिक करेंगे, और राइट वाले के कहाँ होगी इस बार, तो राइट वाले के राइट में होगी, क्योंकि केस बन रहा है ओवरलैपिंग का, और राइट टू राइट जाओगे तो वैल्यू होती है माइनस। यहाँ पे अगर हम बात करें तो राइट वाले की पोजीशन था 25, तो 25 में से कितना घटा दोगे, 9 घटा दोगे तो आंसर आ जाएगा 16। स्ट्रक्चर पे भी इसको हम लोग देख लेते हैं फटाफट। चलिए, टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने, 35। लेफ्ट वाले की पोजीशन कितनी, बी की पोजीशन कितनी, ट्वेंटी नाइन्थ, तो इसके बाद कितने व्यक्ति बच जाएंगे, इसके बाद बच जाएंगे 6 व्यक्ति। और राइट वाले की पोजीशन कितनी, 25, तो इसके बाद कितने व्यक्ति बच जाएंगे, 10 व्यक्ति। बीच में कितने व्यक्ति बचेंगे, तो 10 और एक 11, 11 और 6 कितना, 17 और एक 18। 18 जब व्यक्ति हम निकाल दिए तो बचे कितने, 17 व्यक्ति बचे, और इन 17 में जो चिंकी है वो कहाँ है, एग्जैक्टली बीच में है। ये हो गया आपका ए, ये हो गया आपका बी, यानी कि बी और सी के बीच में भी 8 व्यक्ति और ए और सी के बीच में भी 8 व्यक्ति। बी की पोजीशन हमें किधर से पता थी, राइट से पता थी। ए की पोजीशन हमें किधर से पता थी, लेफ्ट से पता थी। सॉरी बी ये है, उल्टा कर दिया हूं। चलिए ये है आपका ए, ये है आपका बी। बी की पोजीशन हमें लेफ्ट से पता थी और ए की पोजीशन हमें राइट से पता थी। अब बोला जा रहा है चिंकी की पोजीशन हमें किधर से निकालनी है, राइट से निकालनी है, तो हम किसको पिक करेंगे, हम राइट वाले को पिक करेंगे। राइट वाले की पोजीशन कितनी है, ट्वेंटी फिफ्थ है। ट्वेंटी फिफ्थ से हम राइट जा रहे हैं, कितने प्लेस पे जा रहे हैं, नाइन्थ पोजीशन पे जा रहे हैं। और सबसे पहले मैंने आपको ऑर्डर रैंकिंग में यही चीज सिखाया कि जब हम क्या करेंगे, राइट टू राइट जाएंगे तो वैल्यू माइनस होगी और आंसर किस एंड से मिलेगा, राइट एंड से मिलेगा। तो राइट से ये पोजीशन थी इसकी 25 और राइट में हम गए कहाँ पे, नाइन्थ पोजीशन पे, तो 25 माइनस 9 करोगे तो आंसर क्या मिल जाएगा अपने को, 16, यानी कि ऑप्शन नंबर बी।
क्लियर? तो ये हो गए कुछ बेसिक क्वेश्चन। अब हम आ जाते हैं किस पे, पोजीशन इंटरचेंज पे, यानी कि कॉन्सेप्ट फोर से रिलेटेड जो आपके बेसिक क्वेश्चन थे उसको मैंने सॉल्व करा दिया। पोजीशन इंटरचेंज की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपसे तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और तीनों ही प्रकार के प्रश्नों को हम लोग क्या कर पाएंगे, ओरली हल कर पाएंगे आसानी से। यहाँ पे आपके दो टाइप के क्वेश्चन बनेंगे। कॉन्सेप्ट फाइव की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो टाइप के आपके क्वेश्चन बनेंगे और इनको हम लोग ओरली हल करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम वैल्यू देख लेते हैं। ए की पोजीशन है ट्वेंटी सेवन, बी की पोजीशन है ट्वेंटी थर्ड और तैंतीस, सत्ताईस, तेईस, तैंतीस। चलिए सत्ताईस, तेईस और तैंतीस, ठीक है। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपसे तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, तीनों ही प्रकार के प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो बोला जा रहा है जब ए की पोजीशन क्या है, देखिए एक पंक्ति में ए की पोजीशन बोला जा रहा है सत्ता, लेफ्ट हैंड से कितनी है, तेईस है, और बी की पोजीशन कितनी है, सत्ताईस है। देख लेते हैं एक बार, बी की पोजीशन तेईस है, ए की पोजीशन सत्ताईस है, ठीक है। तो जो क्वेश्चन है पहले उसको समझ लीजिए, वैल्यू कोई भी हो, वैल्यू से कोई फर्क यहाँ पे नहीं पड़ता है। यानी कि हम बात करें तो बी की पोजीशन कितनी है, राइट हैंड से तेईस है, बी की पोजीशन आपका राइट हैंड से हो गया तेईस और ए की पोजीशन आपका लेफ्ट हैंड से हो गया सत्ताईस। यहाँ पे आपसे तीन प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो सबसे पहली जो हमारे पास कॉम्प्लिकेशन आती है, यानी कि सबसे पहले जो हमें कठिनाई होती है इस प्रकार के क्वेश्चन में, वो ये होती है कि अगर हमने बनाया, मान लेते हैं ये हो गया आपका ए, ए की पोजीशन हो गई सत्ताईस, किधर से, लेफ्ट हैंड से। ये हमने बनाया बी, बी की पोजीशन हो गई कितनी, तेईस, किधर से, राइट हैंड से, ठीक है। और एक इसका स्ट्रक्चर जो बनाया जा सकता है वो बनाया जा सकता है, ये हो गया ए, ए की पोजीशन कितनी, सत्ताईस, किधर से, लेफ्ट हैंड से, और ये हो गया आपका बी, बी की पोजीशन कितनी, तेईस, किधर से, राइट हैंड से। तो सबसे पहले कठिनाई ये आती है कि इसको अगर हम मान लेते हैं स्ट्रक्चर टू और इसको अगर हम मान लेते हैं स्ट्रक्चर वन, तो हमें स्ट्रक्चर वन को फॉलो करना है या स्ट्रक्चर टू को फॉलो करना है, ये हमें सबसे पहले डिसाइड करना होता है।
तो ध्यान दीजिए, जब पोजीशन हम इंटरचेंज करेंगे, यानी कि बोला जा रहा है जब ये क्या करते हैं, परस्पर अपना स्थान बदल लेते हैं, तो ए का जो नया स्थान है वो कितना हो जाता है, तैंतीस हो जाता है, और किधर से हो जाता है, तो लेफ्ट हैंड से हो जाता है। तो अगर हम यहाँ पे ए और बी का स्थान चेंज करेंगे तो लेफ्ट से लेफ्ट आना पड़ेगा, एक और लेफ्ट से लेफ्ट आओगे तो वैल्यू क्या होगी, माइनस होगी, यानी कि यहाँ पे ये वाला स्ट्रक्चर फॉलो नहीं करना है। जब कभी भी पोजीशन इंटरचेंज करने के बाद आपका एक ही पोजीशन में क्या हो, इंक्रीमेंट देखने को मिले, यानी कि इंक्रीज देखने को मिले, वृद्धि देखने को मिले, तो आपका जो केस बनेगा वो बनेगा नॉन ओवरलैपिंग का केस। ठीक है, नॉन ओवरलैपिंग का केस कब बनाओगे, जब एक ही पोजीशन इंटरचेंज करने के बाद क्या हो जाएगी, प्रीवियस पोजीशन से बढ़ जाएगी, यानी कि पहले थी सत्ताईस, अभी कितनी हो गई, तैंतीस। तो ये वाला स्ट्रक्चर अपने को फॉलो नहीं करना है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे कौन कौन से प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं और उन प्रश्नों का आंसर आप ओरली कैसे दे सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछा जाता है, जो मोस्टली आपको देखने को मिलेगा इस प्रकार के क्वेश्चन में, पोजीशन इंटरचेंज वाले क्वेश्चन में, वो पूछा जाएगा आपका बी की न्यू पोजीशन कहाँ से, राइट हैंड से। पहला क्वेश्चन जो सबसे ज्यादा आपसे पूछा जाता है। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स, पंक्ति में बैठे कुल व्यक्तियों की संख्या। और तीसरा क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाता है वो पूछा जाता है ए और बी के बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या। और तीनों ही क्वेश्चंस का आंसर हम लोग यहाँ पे ओरली निकालेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है वो पूछा जाता है बी की नई पोजीशन। तो जब हम बात करेंगे बी की नई पोजीशन के बारे में, तो ए की पोजीशन थी पहले सत्ताईस और ए जब यहाँ पे पोजीशन इंटरचेंज करता है बी के साथ में, तो ए की पोजीशन बन जाती है कितनी, तैंतीस, यानी कि थर्टी थ्री। तो हमने कहा पहले था सत्ताईस, अभी हो गया तैंतीस, यानी कि इनके बीच में कितने व्यक्ति बैठे होंगे, तो एक ही प्रीवियस पोजीशन और एक ही न्यू पोजीशन का डिफरेंस। मैंने कहा जब कभी भी पंक्ति में आपको दो व्यक्तियों के बीच बैठे व्यक्तियों की संख्या निकालनी हो तो आप क्या करते हैं, अगर आपको दोनों व्यक्तियों की पोजीशन एक ही एंड से पता चल जाए तो आप क्या करेंगे, दोनों का डिफरेंस लेके माइनस वन कर लेंगे। इसके लिए मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया था किसका, इंग्लिश के अल्फाबेट एल और ओ का। एल की पोजीशन है बारह और ओ की पोजीशन है पंद्रह, दोनों के बीच में कितने लेटर्स आएंगे, तो हमने कहा कितने आएंगे, दोनों का डिफरेंस माइनस वन यानी कि दो। तो इसको मैंने प्रीवियस क्लास में डिस्कस भी किया था। उसी प्रकार यहाँ पे एक ही पोजीशन थी लेफ्ट हैंड से सत्ताईस, अभी एक ही पोजीशन लेफ्ट हैंड से कितनी हो जा रही, तैंतीस हो जा रही, तो दोनों का डिफरेंस कितने का, छह का, यानी बीच में नंबर ऑफ पर्सन्स कितने आ जाएंगे, पांच। तो सेकंड वाले क्वेश्चन का आंसर तो ऐसे ही निकल, थर्ड वाले क्वेश्चन का आंसर तो ऐसे निकल गया। ठीक है, अब ए और बी के बीच में यदि पांच व्यक्ति आए हैं तो ऑब्वियस सी बात है जब बी ए की जगह पे आएगा तो भी इनके बीच में कितने व्यक्ति रहेंगे, पांच ही व्यक्ति रहेंगे।
यानी कि ए को बी तक जाने में एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक छह स्टेप लगे, तो ऑब्वियस सी बात है बी को भी ए तक आने में एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक छह स्टेप लगेंगे। यानी कि जितने का इंक्रीमेंट ए की पोजीशन में हो रहा है उतने का ही इंक्रीमेंट किसमें होगा, बी की पोजीशन में भी होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप आंख बंद करके लगा सकते हैं, आपने क्वेश्चन नहीं देखा है, केवल आप सुन लेंगे तो भी आप आंसर मार्क कर देंगे। यानी कि ए की पोजीशन थी पहले 27, अभी हो गई 33, तो बी की पोजीशन पहले थी 23, तो अभी कितनी हो जाएगी 29। यानी कि जितने का इंक्रीमेंट ए की पोजीशन में उतने का इंक्रीमेंट बी की पोजीशन में। तो इसका आंसर हो जाएगा 29, इसका आंसर हो जाएगा 5। अब अगर हम बात करें टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स की, तो वो भी आप निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? जब हमने कहा किसी भी क्वेश्चन में, किसी भी टाइप के सवाल में एक ही पंक्ति में आपको किसी व्यक्ति की पोजीशन राइट हैंड से भी पता चल जाए और लेफ्ट हैंड से भी पता चल जाए, तो आप आसानी से क्या निकाल सकते हैं, टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स निकाल सकते हैं। यानी कि एक ही पोजीशन यहाँ पे आपको किधर से पता चल गई, लेफ्ट हैंड से पता चल गई। और हमने कहा यदि एक ही पोजीशन राइट हैंड से कितनी होगी, तो आप कहोगे जो बी की पोजीशन थी राइट हैंड से वही किसकी हो जाएगी, ए की भी पोजीशन हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ए कहाँ आया है, बी के स्थान पे ही तो आया है पोजीशन बदल के। तो अगर हम बात करेंगे यहाँ पे ए की पोजीशन राइट हैंड से तो कितनी हो जाएगी, 23 हो जाएगी। और यहाँ टोटल हम आसानी से निकाल सकते हैं, कैसे, 23 प्लस 33 कर देंगे तो कितना आ जाएगा, छप्पन आ जाएगा, माइनस एक करोगे तो 55 यानी कि 55। तो इसको कैसे निकालना है, तो ए की न्यू पोजीशन प्लस बी की प्रीवियस पोजीशन दोनों को सम करके माइनस वन कर देना है, तो आपको क्या मिल जाएगा, टोटल मिल जाएगा। अब यहीं पे हम लोग एक और क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं अपने से वैल्यू रख करके। चलिए, हमने कहा ए की पोजीशन लेफ्ट हैंड से कितनी, 25, बी की पोजीशन राइट हैंड से कितनी, बी की पोजीशन राइट हैंड से ले लेते हैं हम 30। इंटरचेंज करने के बाद पोजीशन आपस में इंटरचेंज करने के बाद जो ए की न्यू पोजीशन बनती है वो लेफ्ट हैंड से कितनी बन जाती है, 35। ठीक है, तो हमें यहाँ पे तीन क्वेश्चन का आंसर बताना है। पहला बताना है बी की न्यू पोजीशन किधर से, राइट हैंड से। फिर हमें बताना है टोटल पंक्ति में कितने लोग बैठे हैं, और हमें बताना है मिड वैल्यू, ए और बी के बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बी की न्यू पोजीशन की। तो ए की पोजीशन में कितने का इंक्रीमेंट हो रहा है, तो 25 से हो जा रहा है 35, यानी कि प्लस टेन हो रहा है, तो बी में भी क्या का हो जाएगा, प्लस टेन, यानी कि 30 से कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, 40। फिर हम बात करेंगे अगर यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पर्सन की, तो एक ही यहाँ पे लेफ्ट हैंड से पोजीशन हो गई है 35, और राइट हैंड से बात करें तो जो बी की प्रीवियस पोजीशन थी वही क्या हो जाएगी, ए की भी पोजीशन हो जाएगी राइट हैंड से। तो 35 प्लस 30 कर दोगे तो कितना हो जाएगा, 65, माइनस एक कर दोगे तो कितना हो जाएगा, 64, यानी कि 64।
फिर हमने कहा दोनों के बीच बैठे व्यक्तियों की संख्या तो लेफ्ट हैंड से था पहले 25, अभी लेफ्ट हैंड से हो गया 35, यानी कि दोनों का डिफरेंस 10 का माइनस वन कर दोगे तो कितना मिल जाएगा 9, यानी कि मिड वैल्यू मिल गई कितनी 9। किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछे आप उसको आसानी से ओरली बना सकते हैं बिना किसी कठिनाई के, ठीक है। अब आ जाते हैं इसी पर बेस्ड दूसरे जो क्वेश्चन आपसे यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी कि पहले क्वेश्चन के लिए यहाँ पे जो आपसे पूछा गया था वहां पे तीनों ही प्रश्नों का आंसर हम लोगों ने क्या किया, निकाल लिया है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे जो दूसरे प्रकार का प्रश्न बनता है उसके बारे में, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे दूसरे प्रकार के प्रश्न में आप देखेंगे कि ए की पोजीशन की बात करें तो पहले कितनी थी, तो ए की पोजीशन थी पहले 23। फिर उसके बाद आपसे बोला जा रहा है बी की पोजीशन 19 है, और जब ये आपस में अपना स्थान बदलते हैं तो इस बार ए का पोजीशन जो है वो कितना हो जा रहा है, 15 हो जा रहा है, यानी कि इस बार हम बात करेंगे किसकी, ओवरलैपिंग के केस की। तो चलिए देख लेते हैं फटाफट से इस प्रकार के क्वेश्चन को भी। ए की पोजीशन, ए की पोजीशन लेफ्ट हैंड से कितनी थी, 23 थी। बी की पोजीशन राइट हैंड से कितनी थी, 19 थी। और जब ए और बी ने क्या किया, अपना स्थान आपस में बदल लिया, जब ए और बी ने क्या किया, अपना स्थान आपस में बदल लिया, तो ए की न्यू पोजीशन आपको मिल गई कितनी, लेफ्ट हैंड से 15। और तीनों ही प्रश्नों का हम लोग यहाँ पे आंसर करेंगे, यानी कि जो तीन क्वेश्चन आपके पूछे गए थे वो कौन कौन से थे, तो बी की न्यू पोजीशन किधर से, राइट हैंड से। फिर हम बात करेंगे किसकी, टोटल की, और फिर हम बात करेंगे किसकी, मिड वैल्यू की। इस बार जो अपना स्ट्रक्चर बनेगा वो किस प्रकार बनेगा, तो ये हो गया आपका ए, ए की पोजीशन कितनी 23 किधर से, लेफ्ट हैंड से। ये हो जाएगा बी, बी की पोजीशन कितनी 19 किधर से, राइट हैंड से। और जब ये दोनों अपना स्थान आपस में क्या करते हैं, बदल लेते हैं, ये दोनों जब अपना स्थान आपस में बदल लेते हैं तो यहाँ पे आ जाता है कौन, ए, और ए की पोजीशन हो जाती है कितनी, 15 किधर से, तो लेफ्ट हैंड से। अब अगर हम बात करें यहाँ पे सबसे पहले बी की पोजीशन की, तो ए की पोजीशन में कितने की कमी देखने को मिल रही है, तो ए की पोजीशन में आपको 8 की कमी देखने को मिल रही है, यानी कि ए क्या कर रहा है यहाँ पे 8 स्टेप्स लेफ्ट खिसक रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है बी क्या करेगा, 8 स्टेप्स राइट खिसकेगा, यानी कि जितने की कमी ए की पोजीशन में उतने की कमी बी की पोजीशन में, यानी कि 19 में से 8 घटा दोगे तो कितना आ जाएगा, 11 आ जाएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, 11। फिर हम बात करें अगर टोटल नंबर ऑफ पर्सन की, कुल व्यक्तियों की संख्या की, तो 15 और 19, यानी कि लेफ्ट हैंड से 15 राइट हैंड से 19, तो 15 और 19 कितना होगा, 34 माइनस एक कर दोगे तो 33। कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी आ गई, 33।
बात करेंगे मिड वैल्यू की, तो इधर से लेफ्ट हैंड से पोजीशन थी तेईस और लेफ्ट हैंड से पोजीशन है पंद्रह, पंद्रह और तेईस का डिफरेंस आठ का, माइनस वन कर दोगे तो सात, मिड वैल्यू कितनी आ जाएगी सात। तो तीनों ही क्वेश्चन का आंसर आप ओरली कर सकते हैं, आपको किसी भी प्रकार से यहाँ पे कोई कठिनाई नहीं होने वाली। इसी पर बेस्ड एक और क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते हैं। चलिए, हमने कहा ए की पोजीशन कितनी ले लेते हैं, लेफ्ट हैंड से ले लेते हैं थर्टी फाइव, बी की पोजीशन राइट हैंड से ले लेते हैं कितनी, ट्वेंटी सेवन। हमने कहा ए और बी की पोजीशन जब हम आपस में क्या कर देते हैं, इंटरचेंज कर देते हैं, तो ए की जो न्यू पोजीशन आ जाती है लेफ्ट हैंड से कितनी आ जाती है, आ जाती है तेईस। आपको यहाँ पे बताना है बी की न्यू पोजीशन किधर से, राइट हैंड से। टोटल नंबर ऑफ पर्सन आपको बताना है कितने होंगे और बताना है मिड वैल्यू कितनी होगी। ठीक है, तो पहले अगर हम प्रश्न की बात करें तो ये 35 से हो जा रहा है कितना, 23। कितने की कमी आ रही है, 12 की कमी आ रही, तो बी में भी क्या आ जाएगी, 12 की कमी आ जाएगी। तो 27 में से 12 घटाओगे तो कितना आ जाएगा, 15, यानी कि बी की पोजीशन राइट हैंड से कितनी हो जाएगी, 15 हो जाएगी। अब हम बात करेंगे यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स की, तो ए की पोजीशन अभी कितनी हो जा रही है, 23 हो जा रही है, किधर से, लेफ्ट से, और बी की पोजीशन कितनी थी, 27 से, किधर से, राइट से। यानी कि हम बात करेंगे ए की पोजीशन राइट हैंड से हम कह सकते हैं कि 27 है और लेफ्ट हैंड से 23 है, तो 27 प्लस 23 करोगे तो कितना होता है 50, माइनस एक कर दोगे तो कितना आ जाएगा उनचास, यानी कि 49। दोनों के बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या की बात करें तो यहाँ पे आ रहा था 35 और अभी आ रहा है कितना 23, दोनों का डिफरेंस कितने का है, 12 का है, माइनस एक कर दोगे तो क्या आ जाएगा, 11 आ जाएगा। यानी कि हमने कहा दोनों के बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या की जब हम बात करेंगे तो एक ही एंड से दो व्यक्तियों की पोजीशन या दो अलग अलग पोजीशन एक ही एंड से जब हम बात करेंगे तो दोनों का डिफरेंस माइनस वन क्या हो जाएगा, दोनों के बीच में बैठने वाले व्यक्तियों की संख्या है, दोनों के बीच में आने वाले व्यक्तियों की संख्या को डिनोट करेगा, दर्शाएगा। ठीक है, इसी पर बेस्ड हम कुछ क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। बोला जा रहा है Rani is eleventh from the left, Rani की पोजीशन क्या है, बाएं छोर से ग्यारहवीं, और सोमा की पोजीशन कितनी है, सातवीं है, कहां से, दाएं छोर से, यानी कि राइट हैंड से। When they interchange their position Rani would be sixteenth from the left hand, जब वे अपना स्थान आपस में बदल लेते हैं तो रानी की पोजीशन कितनी हो जाती है, सोलहवीं हो जाती है। अब आपको यहाँ बताना है find the position of Soma from the right end. तो I hope कि आप सभी का आंसर यहाँ पे आ चुका होगा, यानी कि जितने का इंक्रीमेंट रानी की पोजीशन में उतने का इंक्रीमेंट सोमा की पोजीशन में। रानी की पोजीशन 11 से कितनी हो जा रही है, 16, यानी कि 5 की वृद्धि, तो 7 से कितना हो जाएगा 12, यानी कि 5 की वृद्धि। आंसर क्या हो जाएगा, option number D. Next question की बात करें तो बोला जा रहा है Mona is seventeenth position from the left hand and Anju is nineteenth position from the right hand, if they interchange their position Anju becomes fifteenth, यानी कि इस बार 17 से अंजू, अंजू की पोजीशन 19 थी, 19 से कितनी हो जा रही है 15, 19 से अगर ये 15 हो गई है तो यानी कि 4 की कमी देखने को मिल रही। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है Then find total number of persons are there in the queue. यानी कि अंजू की पोजीशन पहले 19 से अभी कितनी होगी, 15 हो गई। किधर से, राइट से। तो राइट से 15 और लेफ्ट से कितनी, 17। तो 15 और 17 को जोड़ देना है, कितना हो जाएगा, 32 माइनस 1 कर दोगे तो आ जाएगा 31, यानी कि 31। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अगले हम यहाँ पे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्या कह रहा है, 30 लड़कों की एक पंक्ति में जब कमल को बाईं ओर से 5 स्थान स्थानांतरित कर दिया गया तब पंक्ति के बाएं छोर से उसका नंबर 12वां हो गया। यानी कि कमल, हमने कहा टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने थे, 30। कमल की पोजीशन कितनी हमें नहीं पता, लेकिन जब हमने क्या किया, कमल की एक्चुअल पोजीशन से उसको क्या किया, 5 स्थान स्थानांतरित कर दिया, वो भी किस ओर, बाईं ओर। इसको जब हम 5 प्लेसेस लेफ्ट क्या करते हैं, शिफ्ट करेंगे तो 4 बंदे इसके बीच में होंगे और ये आ गया आपका कमल। तो पहले हमें नहीं पता इसकी पोजीशन क्या थी, लेकिन शिफ्ट होने के बाद हमें पता इसकी पोजीशन कितनी हो गई, 12 हो गई। तो जब 12 हो गई तो पहले वाली पोजीशन भी हम निकाल सकते हैं, यानी कि 5 घटाने के बाद में 12, तो 5 जोड़ने के बाद में 17, यानी कि प्रीवियस पोजीशन कितनी हो जाएगी, 17 हो जाएगी। आगे बोला गया है जय पंक्ति के दाईं ओर से किस स्थान पर होगा यदि जय कमल की मूल स्थिति के दाईं ओर चौथे स्थान पर था, यानी कमल की मूल स्थिति यानी कि कमल की प्रीवियस पोजीशन। और यहां से चौथे स्थान पर कौन था, जय था, यानी कि इन दोनों के बीच में 3 बंदे होंगे, ये हो जाएगा आपका जय। तो यहां तक 12, 12 के बाद 4 16, 16 के बाद 1 17, 17 के बाद 3 20 और 1 21, यानी कि लेफ्ट से 21 तो राइट से कितना हो जाएगा, तो इसके बाद हो जाएंगे यहाँ पे 9 व्यक्ति, पहले 9 व्यक्तियों को गिनोगे फिर आएगा जय का नंबर, यानी कि जय की पोजीशन कितनी हो जाएगी, 10th from the right and. अगर आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना आता है तो क्वेश्चन कैसा भी हो आप आसानी से इसको हल कर सकते हैं। चलिए कुछ अन्य प्रकार के प्रश्न जो आपको बेसिकली एग्जाम में देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पे इसको भी हम लोग फटाफट से क्या करते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है P is taller than Q, यानी कि P क्या है, Q से लंबा है। दी गई जानकारी का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दें। तो जानकारी क्या दी गई है, P Q से लंबा है, यानी कि P कहीं ना कहीं क्या होगा, Q से ऊपर होगा हाइट वाइज। फिर उसके बाद बोला जा रहा है R S से लंबा है, तो R क्या है, S से लंबा है, R यानी कि क्या होगा, S से ऊपर होगा, लेकिन T से छोटा है, लेकिन R क्या हो जाएगा, T के नीचे हो जाएगा। आगे की बात करें तो बोला जा रहा है Q S से छोटा है, Q क्या है, S से छोटा है और S P से लंबा है। Q S से छोटा है और P क्या है, S से क्यू एस से छोटा है और एस पी से लंबा, एस पी से लंबा, इट मीन्स एस कहाँ होगा, पी के ऊपर होगा। तो एस अगर पी के ऊपर होगा तो ये डेफिनेटली हो जाएगा एस, ये हो जाएगा आर और ये हो जाएगा टी, क्योंकि अपने पास व्यक्ति कितने थे, पांच ही व्यक्ति थे। तो पांच व्यक्तियों का सीक्वेंस यहाँ पे आपके पास बन के तैयार हो चुका है। तो हमें अप्रोच क्या करना होता है, हमें अलग अलग दी गई जानकारी को अलग अलग क्या कर लेना होता है, इस प्रकार से ड्रॉ कर लेना होता है। और मैंने कहा था कि आपका जो सिटिंग अरेंजमेंट का बेसिक कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं जो आप सीखते हैं वो ऑर्डर रैंकिंग से ही आप शुरू करते हैं। अगर आपने ऑर्डर रैंकिंग प्रॉपर तरीके से सीख लिया तो कहीं ना कहीं सिटिंग अरेंजमेंट में आपका अप्रोच क्या होना चाहिए, आपको किस प्रकार से वहां पे क्वेश्चन को हल करना है, इसका सेंस कहीं ना कहीं आप डेवलप करते हैं ऑर्डर एंड रैंकिंग के चैप्टर से। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो बोला जा रहा है ओनली यहाँ पे है five students A B C D E, A B C D and E have given exam, no two students have got similar marks, only two members get more marks than C. यानी कि केवल दो व्यक्तियों को, पहले तो यहाँ पे हम बात करते हैं पांच व्यक्तियों की, तो पांच व्यक्तियों की बात अगर हम करें तो बोला जा रहा है केवल दो व्यक्तियों को क्या होता है, सी से ज्यादा मार्क्स मिलते हैं, यानी कि सी के ऊपर केवल और केवल कितने व्यक्ति हो जाएंगे, दो व्यक्ति हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम पांच पोजीशंस क्या कर सकते हैं, फिक्स कर सकते हैं, यानी कि सी से ज्यादा केवल दो लोगों को मार्क्स मिले हैं। फिर बोला जा रहा है B gets less marks than C, B को क्या मिलता है, सी से कम नंबर मिलता है, यानी कि बी या तो यहाँ पे होगा और बी या तो यहाँ पे होगा, दो पॉसिबिलिटी। फिर बोला जा रहा है A gets more marks than D but less marks than E, यानी कि अगर हम ए की बात करें तो ए को क्या मिलता है, डी से अधिक अंक मिलता है लेकिन ई से कम अंक मिलता है। ठीक है, अब इनके बीच में और भी व्यक्ति हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि ये तीनों का सीक्वेंस आपको ऐसे ही देखने को मिले, इनके बीच में दूसरे व्यक्ति भी हो सकते हैं। यानी कि ए को क्या मिलता है, A gets more marks than D but less marks than E. आगे की बात करें तो बोला जा रहा है B does not get minimum marks, B को मिनिमम मार्क्स नहीं मिलते हैं, यानी कि ये वाला क्या हो जाएगा, कंडीशन कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे हम किसको बैठाएंगे, यहाँ पे हम बैठाएंगे बी को। अब अगर हम बात करें कि ई को क्या मिलता है, ए से अधिक अंक मिलता है, ई को ए से अधिक अंक मिलता है लेकिन डी को ए से कम अंक मिलता है। आगे की जानकारी की अगर हम बात करें तो आगे हमारे पास कोई भी जानकारी नहीं है, तीन पोजीशन हमारे पास बची हुई है। इट मीन्स कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। तो आपने देखा कि किस प्रकार हमने क्या किया, अलग अलग इंफॉर्मेशन को अलग अलग नोट डाउन करके लिखा और जब हमने सबको मर्ज कर दिया तो एक प्रॉपर स्ट्रक्चर जो बनना था वो हमारे पास बन करके तैयार हो गया। अब इससे रिलेटेड पूछे जाने वाले प्रत्येक प्रश्न का हम आसानी से क्या कर सकते हैं, उत्तर दे सकते हैं। प्रश्न की अगर हम बात करें तो प्रश्न में पूछा जा रहा है अच्छा, क्वेश्चन इसका आगे है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है इफ ए गेट्स 43 मार्क्स, यदि ए को क्या मिले हैं, 43 अंक मिले हैं और बी को कितने अंक मिले हैं, 30। तो यदि ए को कितने अंक मिले हैं, 43 और बी को कितने मिले हैं, 30। तो पूछा क्या जा रहा है यहाँ पे आपसे, सी का संभावित प्राप्तांक क्या है। तो हमें पता है सी कहाँ आ रहा है, ए और बी के बीच में आ रहा है, यानी कि 43 और 30 के बीच में जो होगा वो क्या होगा, सी का नंबर होगा 43 और 30 के बीच में। यहाँ पे आपको एक ही नंबर दिखाई दे रहा है और वो क्या है, 35, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, 35। और यहाँ पे एक और क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, हु गॉट हाईएस्ट मार्क्स, सबसे अधिक नंबर किसको मिले, तो सबसे टॉप पे आपका कौन था, ई था, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए कुछ और क्वेश्चंस की भी हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस कर लेते हैं। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है in a row of students facing towards east, यानी कि हमने कहा चाहे ईस्ट फेसिंग करके पूछे, चाहे वेस्ट पूछे, चाहे नॉर्थ पूछे, चाहे साउथ पूछे, हमें कैसे बनाना है, हमें लेफ्ट टू राइट ही बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें in a row of students facing towards east, A is eighteenth from the left end, A की पोजीशन कितनी है, लेफ्ट हैंड से 18 है, and C seventeenth from the right end, B who is fourth to the right of A, B कहाँ है, ए के फोर्थ टू द राइट में है, यानी कि इन दोनों के बीच में तीन व्यक्ति होंगे और ये हो जाएगा आपका बी। और सी की पोजीशन बोला था seventeenth from the right end है, who is fourth, B who is fourth to the right of A is fifth to the left of C, यानी कि बी की पोजीशन क्या है, सी के रेस्पेक्ट में फिफ्थ टू द लेफ्ट है, यानी कि इन दोनों के बीच में चार व्यक्ति बैठेंगे, फिर आ जाएगा सी। और सी की पोजीशन हमें पता है कि इधर से राइट हैंड से कितनी दिया हुआ है, सेवनटीन्थ दिया हुआ है। तो अभी आप देख सकते हैं कि जो दी गई जानकारी है उसके अनुसार हमारा स्ट्रक्चर बन के तैयार है, यानी कि ए की पोजीशन देख सकते हैं बाएं छोर से कितनी है, 18वीं है, सी की पोजीशन दाहिने छोर से कितनी है, 17वीं है। बी की पोजीशन की बात करें तो ए के रेस्पेक्ट में चार प्लेस कहाँ है, राइट में है, who is four to the right of A. और अगर हम बात करें तो बी की पोजीशन क्या है, fifth to the left of C है, यानी कि पूरा का पूरा जो आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया गया उसके अकॉर्डिंग स्ट्रक्चर हमारा बन के तैयार है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे पूछे गए प्रश्न की, तो बोला है तो पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं, तो 18 के बाद 3 मिल गए कितने, 21, 21 के बाद मिल गया बी कितने हो गए 22, 22 के बाद 4 मिल गया तो हो गए 26, और 26 में कितना जोड़ दोगे, 17 जोड़ दोगे तो आंसर कितना आ जाएगा 43, यानी कि 43। क्लियर। तो अगर आपने कॉन्सेप्ट सीखा है तो स्ट्रक्चर ड्रॉ करके आप आसानी से क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो बोला जा रहा है in a class of 60 students number of girls are twice the number of boys.
यानी कि 60 छात्रों की एक पंक्ति में जो नंबर ऑफ क्या है गर्ल्स है, यानी कि 40 अगर क्या हो जाएंगी लड़कियां हो जाएंगी, तो 20 क्या हो जाएंगे लड़के हो जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद बोला जा रहा है Raunak is 36 from the left hand, और रौनक की पोजीशन की अगर हम बात करें तो 36 फ्रॉम द लेफ्ट हैंड, यानी कि बाएं छोर से कितनी है 36 है। मान लेते हैं ये बंदा कौन है, रौनक है, ठीक है। टोटल है कितने 60। अब 36वां हो गया अगर रौनक, तो रौनक से पहले कितने लोग 35, और रौनक के बाद कितने लोग तो 36 4 40 यानी कि 24, ठीक है। क्लियर। दी गई जानकारी के अनुसार केवल अपने आप को, अपने को क्या करना है, स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हुए चले जाना है। आगे की इंफॉर्मेशन की बात करें, then find the number of boys to the left of him, यानी कि रौनक के बाद, अच्छा यहाँ पे दिया है, अ, 36 from the left hand and there are 13 girls to the right of Raunak, और रौनक के राइट में जो है कितनी गर्ल्स हैं 13 है। तो पूछा है रौनक के पहले, then find the number of boys to the left of him, यानी कि रौनक के पहले कितने लड़के हैं ये अपने को क्या करना है बताना है। चलिए तो सबसे पहले रौनक के बाद कुल कितने लोग हैं, तो रौनक के बाद हैं कुल 24 लोग, जिनमें से क्या है 13 लड़कियां हैं। 13 लड़कियां हैं तो ऑब्वियस सी बात है 11 क्या हो जाएंगे लड़के हो जाएंगे, यानी कि ये हो गया 11 बॉयज और ये हो गई 13 गर्ल्स। इसके बाद थे 24 लोग, तो रो-, रौनक के राइट में अगर 13 लड़कियां हैं तो ऑब्वियस सी बात है 11 क्या हो जाएंगे लड़के हो जाएंगे। लड़कों की कुल संख्या की बात करें, लड़कों की कुल संख्या की बात करें तो लड़कों की कुल संख्या थी कितनी 20, 11 यहाँ पे मिल गए हैं, एक हो गया है रौनक जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है लेफ्ट ऑफ हिम, यानी कि एक हो गया रौनक, 11 हो गए ये, तो हो गए कितने 12, यानी कि इसके पहले कितने मिल जाएंगे 8 मिल जाएंगे लड़के, और अगर हम बात करें 27 हो जाएंगी लड़कियां। तो लड़कियों की संख्या भी आप मैच करा सकते हैं, 27 प्लस 13 बराबर कितना 40, और लड़कों की संख्या 8 प्लस 11 कितना 19, और एक रौनक कितना 20, यानी कि कुल कितने बंदे 60। क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन में बोला है रौनक के बाएं में कितने लड़के हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 8। तो प्रश्न कैसा भी हो अगर आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना आता है तो आप क्वेश्चन को आसानी से हल कर सकते हैं। चलिए कुछ और क्वेश्चंस का भी हम लोग यहाँ पे डिस्कशन कर लेते हैं। यानी कि बोला है 3 persons A B and C are standing in a queue, there are 6 people between A and B. तो ध्यान दीजिए ए और बी के बीच में कितने व्यक्ति हैं, 6 व्यक्ति हैं, तो हम इसको दो प्रकार से बना सकते हैं।
क्लियर? आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है and ten people are between B and C. तो बी और सी के बीच में दस लोग हैं, तो यहाँ पे भी दो केस बनेगा इसके लिए और दो केस बनेगा इसके लिए। तो हम देख लेते हैं पहले क्वेश्चन में, क्वेश्चन में बात करी जा रही है किसकी, मिनिमम की। तो मिनिमम की बात करी जा रही तो हम ओवरलैप करके ही बनाएंगे स्ट्रक्चर को। तो बी और सी के बीच में दस लोग हैं, तो देखो यहाँ तक हो गए छः, ये हो गया सात, तीन बंदे ये मान लिया और ये हो जाएगा आपका सी। तो बी और सी के बीच में दस लोग, यहाँ पे बात करें तो छः छः एक सात और तीन ये हो गया, यानी कि दस लोग बी और सी के बीच में हो गए। क्यों? क्योंकि बात कर रहे हैं मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन की, तो हम ओवरलैप करके क्वेश्चन को पहले क्या करेंगे, सॉल्व करना शुरू करेंगे। फिर बोला जा रहा है only eight people are ahead of C. C के बाद केवल कितने लोग हैं, आठ लोग हैं, यानी कि ये केस क्या हो जाएगा अपना, कैंसिल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सी के बाद आपको आठ से अधिक लोग दिखाई दे रहे हैं। तो बोला क्या जा रहा है, only eight people are ahead of C and eighteen people are behind A, यानी कि सी के बाद केवल कितने लोग हैं, आठ लोग हैं, और ए के पहले कितने लोग हैं, अट्ठारह लोग हैं। तो ए के पहले अगर हम बात करें अट्ठारह लोगों की, तो छः एक सात तो ये हो गए, यानी कि ग्यारह लोग और जोड़ देंगे तो ये हो जाएंगे कितने, अट्ठारह। अब अपने को क्या करना है, दी गई इंफॉर्मेशन को मैच करा लेना है। तो मैच कराएंगे तो देखिए there are three person A B and C are standing in a queue, there are six people between A and C. तो ए और सॉरी ए और बी, तो ए और बी के बीच में आपको छह व्यक्ति दिखाई दे रहे हैं, यानी कि ये कंडीशन क्या कर रही, सेटिस्फाई कर रही है। And ten people are between B and C, तो बी और सी के बीच में देखोगे तो छः एक सात तीन दस, यानी कि ये कंडीशन भी क्या हो रही है, फुलफिल हो रही है। फिर अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है सी के बाद only eight people are ahead of C, C के बाद केवल आठ व्यक्ति हैं, तो ये कंडीशन भी क्या हो रही है, फुलफिल हो रही है। और ए के पहले केवल अट्ठारह व्यक्ति, यानी कि छः एक सात और ग्यारह अट्ठारह, तो ये कंडीशन भी फुलफिल होती हुई आपको दिखाई दे रही है। अब आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर से रिलेटेड, आप आसानी से आंसर कर सकते हैं। बोला है what could be the minimum number of person sitting in the in the queue. तो यहाँ पे हो जाएगा ग्यारह ग्यारह एक बारह बारह छः अट्ठारह अट्ठारह एक उन्नीस उन्नीस तीन बाईस बाईस एक तेईस तेईस और आठ इकतीस, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो प्रश्न कैसा भी हो, ठीक है, अगर हम बात करें ऑर्डर एंड रैंकिंग की या फिर हम बात करें सिटिंग अरेंजमेंट की, क्वेश्चन कैसा भी हो, दी गई जानकारी को आपको केवल और केवल क्या करना होता है, पढ़ना होता है और उसके अनुसार आपको एक स्ट्रक्चर बना लेना होता है। अगर आपका स्ट्रक्चर प्रॉपर है तो दी गई जानकारी को वो क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा, यानी कि जो भी आपको जानकारी दी गई है वो आपके स्ट्रक्चर में प्रॉपर दिखाई देगा, यानी कि वो आपको सेटिस्फाई होता हुआ दिखाई देगा। और अगर ऐसा है तो फिर उससे पूछे जाने वाले किसी भी प्रश्न का आंसर आप क्या कर सकते हैं, आसानी से दे सकते हैं बिना किसी कठिनाई के। क्लियर? तो ये हो गई बात किसकी, ऑर्डर एंड रैंकिंग की। ऑर्डर एंड रैंकिंग को बेहतर तरीके से आपको पढ़ लेना है, बेहतर तरीके से आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेना है ऑर्डर रैंकिंग की अगर हम बात करें तो इसके आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस शीट के रूप में ऑलरेडी प्रोवाइड कराए जा चुके हैं, ठीक है, प्रीवियस वीक में भी और इस वीक में भी आपको ऑर्डर रैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो आपको करना क्या है, आपको क्वेश्चंस की प्रॉपर प्रैक्टिस कर लेनी है और साथ ही साथ आपको क्या कर लेना है, किसी भी डाउट होने की स्थिति में डाउट को डिस्कस कर लेना हमारे साथ टेलीग्राम चैनल के माध्यम से, टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से, ठीक है, जिसका लिंक आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कराया जा चुका है, जहां पे आप जुड़ करके हमारे साथ क्या कर सकते हैं, किसी भी प्रकार से आपको अगर किसी भी सब्जेक्ट में कोई डाउट है तो आप उसे हमारे साथ ग्रुप पे डिस्कस कर सकते हैं। क्लियर? तो अननेसेसरी कोई चैटिंग नहीं करेगा, आपके जो जेन्युइन डाउट्स हैं उन्हीं को आप क्या करेंगे, ग्रुप पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you.